माइक्रोस्कोप एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसके हेल्प से हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखते हैं, उसे माइक्रोस्कोप कहते हैं। 1590 में दो Dutch scientist Hans and Zacharias Janssen ने कंपाउंड माइक्रोस्कोप का इन्वेंशन किया। 1665 में एक इंग्लिश साइंटिस्ट रॉबर्ट हुक ने सिंपल माइक्रोस्कोप बनाया, जिसे प्लांट के कॉर्क सेल में देखा। 1674 में एक डच साइंटिस्ट ल्यूवेनहॉक ने सिंपल माइक्रोस्कोप बनाया, जिससे बैक्टीरिया, ब्लड सेल्स और स्पर्म सेल को देखा। Types of microscope. Microscope तीन तरह के होते हैं, simple microscope, compound microscope, electron microscope. Simple microscope में सिर्फ एक लेंस होता है, जिसमें हम एडजस्टमेंट नॉब के हेल्प से एडजस्ट कर ऑब्जेक्ट को क्लियर देख सकते हैं। इसके नीचे एक मिरर होता है, जिससे लाइट रिफ्लेक्ट होकर ऑब्जेक्ट पर पड़ता है, जिससे हम ऑब्जेक्ट को क्लियर देख पाते हैं। इसका मैग्नीफाइंग पावर मैक्सिमम 40 टाइम्स होता है। मतलब यह हुआ कि यह ऑब्जेक्ट को मैक्सिमम 40 गुना बड़ा कर दिखा सकता है। कंपाउंड माइक्रोस्कोप जिसमें दो लेंस होता है, यह आई पीस लेंस और दूसरा ऑब्जेक्टिव लेंस। इसमें दो एडजस्टमेंट नॉब होता है, जिससे ऑब्जेक्ट को क्लियर देखने के लिए एडजस्ट किया जाता है। इसमें एक स्टेज होता है जिस पर स्लाइड को रखकर देखा जाता है और यह मैक्सिमम 2000 टाइम्स मैग्नीफाइंग कर सकता है ऑब्जेक्ट को। तीसरा है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, जिसमें इलेक्ट्रॉन बीम के हेल्प से ऑब्जेक्ट को काफ़ी जूम करके देखा जाता है और इसका magnifying power maximum five lakh times होता है, जिसे नॉल और रस्का नामक साइंटिस्ट ने खोजा।